नमस्कार, आपका स्वागत है। kajri teej को कजली तीज, बूढ़ी तीज, सातुड़ा तीज आदि नामों से भी जाना जाता है। हिंदू धर्म में kajri teej का व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि यह व्रत मुख्य रूप से पति के दीर्घायु होने एवं संतान की प्राप्ति के लिए सुहागिन महिलाओं द्वारा रखा जाता है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार kajri teej का व्रत न केवल सुहागिन महिलाएं बल्कि यह व्रत कुंवारी कन्याएं भी रख सकती है। kajri teej का व्रत जितना महत्वपूर्ण सुहागिन महिलाओं के लिए होता है, उतना ही महत्वपूर्ण कुंवारी कन्याओं के लिए भी माना गया है। इसलिए यह व्रत कुंवारी कन्याएं भी रख सकती है। kajri teej का व्रत पूर्णतया भगवान शिव को समर्पित होता है, इसलिए इस व्रत में भगवान शिव के साथ माता पार्वती की पूजा की जाती है। कुंवारी कन्याएं सुयोग्य, सुंदर और मनवांछित वर पाने के लिए kajri teej का व्रत रखती है। मान्यता है कि कुंवारी कन्याओं द्वारा kajri teej का व्रत करने से उन्हें मनवांछित वर प्राप्ति का वरदान मिलता है। उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। जिन कन्याओं के विवाह में कोई अड़चन आ रही है तो वे सभी प्रकार की मुश्किलें kajri teej का व्रत करने से दूर हो जाएंगी। इसी के साथ ही शास्त्रों में कुछ ऐसे नियम बताए गए हैं जिनके अनुसार तीन प्रकार की महिलाओं को ये व्रत नहीं करना चाहिए। तो आइए जान लेते हैं ये व्रत कैसे करना चाहिए और कौन सी महिलाओं को इस व्रत को धारण नहीं करना चाहिए। पर उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूलें। आइए सबसे पहले जानते हैं कुंवारी कन्याओं को यह व्रत कैसे करना चाहिए। सबसे पहली बात, kajri teej के दिन कुंवारी कन्याएं प्रातःकाल जल्दी जागकर स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। लाल अथवा हरे रंग के वस्त्र पहनना ही अधिक शुभ होता है, क्योंकि ये रंग सुहागिन महिलाओं की निशानी माने जाते हैं। उसके बाद पूजा स्थल पर जाकर भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा स्थापित करें। आप मिट्टी से बनी भी प्रतिमा रख सकते हैं। अब mahadev का जल से अभिषेक करें। कुंवारी कन्याओं को सोलह श्रृंगार करने की आवश्यकता नहीं है। उन्हें भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा बिना किसी श्रृंगार के करनी चाहिए। सोलह श्रृंगार सुहागिन महिलाओं के लिए अनिवार्य माना जाता है। अब कन्याएं भगवान शिव और माता पार्वती के सामने घी का दीपक जलाकर उन्हें धूप दीप, अगरबत्ती, धतुरा, पुष्प और प्रसाद के लिए मिठाई आदि अर्पित करें। विधि विधान से पूजा करने के बाद हाथ जोड़कर भगवान शिव से सुयोग्य, संपन्न और प्रतिभाशाली वर की मनोकामना करें। माता गौरी और mahadev आपकी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगी। आप जानते हैं कौन सी महिलाओं को kajri teej का व्रत कदापि नहीं रखना चाहिए। kajri teej का व्रत वैसे तो हर महिला रख सकती है, चाहे वह कुंवारी हो या सुहागन, पर शास्त्रों में कुछ ऐसी स्त्रियों के बारे में बताया गया है जिन्हें kajri teej का व्रत कभी रखना नहीं चाहिए। सबसे पहली है जो महिलाएं अपने पति से लंबे समय से दूर रहती हो और उनके बीच किसी भी तरह के प्रेम की भावना, सम्मान का भाव नहीं रह गया हो, तो ऐसी महिलाओं को भूल से भी kajri teej का व्रत नहीं रखना चाहिए।
यह व्रत पति पत्नी के प्रेम, सम्मान और त्याग को दर्शाता है। इसलिए यदि आप यह व्रत मन से नहीं करती है तो माँ गौरी आपसे रुष्ट हो सकती है। इसलिए इन महिलाओं को तीज का व्रत नहीं रखना चाहिए। दूसरी है जो महिलाएं केवल समाज को दिखाने के लिए अपने पति के साथ रहती है और मन ही मन किसी अन्य पुरुष से प्रेम करती हो, तो कृपया ऐसी महिलाओं को इस व्रत को रखकर इसका अपमान नहीं करना चाहिए, अन्यथा ऐसी स्त्रियों को maa parvati के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। माता पार्वती ने कड़ी तपस्या करके mahadev को अपने वर के रूप में पाया था। इस व्रत का फल तभी प्राप्त होता है जब आपके मन में आपके पति के प्रति maa parvati जैसी तपस्या और प्रेम हो। यदि ऐसा नहीं है तो व्रत रखकर माता पार्वती को रुष्ट ना करे। तीसरी है जिन पत्नियों को अपने पति पर शर्म महसूस होती है। माता पार्वती महलों की रानी थी और mahadev कैलाश में निवास करते थे। इसके बावजूद भी माता पार्वती ने अपना सब कुछ त्याग कर अपने पति संग रहना पसंद किया था। जो महिलाएं सदैव अपने पति की निंदा करती है, उनकी परिस्थिति से कभी संतुष्ट नहीं रहती, सदैव पति से शिकायत करती है, तो ऐसी महिलाओं से maa parvati कभी प्रसन्न नहीं हो सकती। तीज का व्रत पति की लंबी आयु और उनकी सफलता के लिए रखा जाता है। सुहागिन महिलाओं को इस दिन शुद्ध मन से और पति के प्रति प्रेम और सम्मान के साथ यह व्रत रखना चाहिए। यदि मन में पति के लिए सम्मान ना हो तो इस व्रत का पालन ना करे। तो उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय माँ गौरी, जय शिव शंकर अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।